सब्जी का बाज़ार में बहुत ही डिमांड रहता है और September अक्टूबर महीना में लगा के 35 से 40 दिन का अंदर लाभ देने वाला सब्जी कौन सा कौन सा है, ऐसे टॉप 10 सब्जी का बारे में आज बात करेंगे। तो नमस्कार बंधु, आप खेती के साथ जुड़े हुए हैं तो ज़रूर इस वीडियो को अंत तक देखें, स्किप ना करके। बुआई से 40-45 दिन का अंदर तोड़ाई हो जाता है और पैसा वापस आ जाता है। ऐसे ही जो फसल है, ये सबसे पहले जिस फसल का नाम करेंगे ये है मूली। मूली 10 डेसिमल से लगभग दस हज़ार का आसपास में पैसा आ जाता है और खेती करना भी आसान है। September महीना में इसको बुआई करेंगे तो हो सकता है पानी का ज़रूरत ही नहीं होगा, पानी नहीं है ऐसे जगह पे भी इसको बुआई किया जा सकता है, तुरंत इसका पैसा आएगा। इस टाइप का मेड़ी बना के बुआई करेंगे तो फसल नष्ट होने का चांस कम रहता है या नष्ट होता ही नहीं है। काफ़ी Kisan bandhu को देखे हैं ऐसे लाइन पे बुआई ना करके या मेड़ी पे ना बुआई करके ब्रॉडकास्टिंग कर देते हैं और मूली से अच्छा खासा कमाई कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होता है लेकिन ख़राब भी नहीं होता है इसमें। दो नंबर में जो फसल का नाम करेंगे वो है पालक साग। पालक साग भी बुआई का 30 से 35 दिन का अंदर रिटर्न दे देते हैं। इसका भी लाइन से रोपाई करेंगे तो अच्छा है, लेकिन काफ़ी Kisan bandhu छोटा-छोटा कियारी बना के ब्रॉडकास्टिंग उपाय से ही करते हैं। का हिसाब से या किलो का हिसाब से भी बिक्री होता है। बाजार में ये कभी रेट गिरता नहीं है, मोटा-मोटी दस रुपया मुट्ठा हर टाइम ही मिलता रहता है। तो इस ये भी एक बहुत बढ़िया फसल है। आजकल तो Kisan bandhu लोग पालक साग पूरा साल भर खेती करते हैं, लेकिन September और या अक्टूबर महीना में इसको बुआई करेंगे तो ये सबसे बढ़िया रिटर्न देते हैं। इसका जो तेज है वो बहुत अच्छा रहता है। कम समय में रिटर्न देने वाला और एक फसल है, तीन नंबर में जिस फसल का नाम करेंगे वो है धनिया पत्ता। धनिया पत्ता हर साल मार्केट में डिमांड रहते हैं और हर साल खेती भी किया जाता है, लेकिन September अक्टूबर महीना में इसका खेती करेंगे तो इसका जो उपज होता है वो सबसे बढ़िया होता है और इसका जो महक होता है वो बहुत अच्छा रहता है और मार्केट में इसका डिमांड भी बहुत होता है। किसान लोगों को बिक्री करने में दिक्कत होता ही नहीं है। चालीस से पैंतालीस दिन का अंदर इसका रिटर्न आ जाता है। इसको कियारी बना के खेती जैसा भी करते हैं और इस टाइप का मेड़ी बना के भी करते हैं। मेड़ी बना के करते हैं तो तीन से चार बार हार्वेस्ट होता है, ये बढ़िया होता है। दस डेसिमल से लगभग बारह से तेरह हज़ार रुपया आ जाता है धनिया पत्ता से। चार नंबर में जो फसल का नाम करेंगे ये है गाजर। गाजर में पाँच से दस दिन थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, मतलब ये पैंतालीस से पचास दिन टाइम लग जाता है गाजर का हार्वेस्टिंग होने में। जब स्केल पे करेंगे तो वो नया नया टेक्नोलॉजी आया है उसको हम लोग फॉलो कर सकते हैं। दस डेसिमल गाजर खेती करके लगभग चौदह से पंद्रह हज़ार रुपया आने का संभावना रहता है और ये आता भी है सही से प्रॉपरली करेंगे तो। गाजर का बीज बहुत छोटा होने का कारण में जीरा जैसा होता है, छोटा होने का कारण पे इसको बुआई करने में काफ़ी दिक्कत होता है। तो काफ़ी Kisan bandhu इसका साथ बालू मिला के करते हैं या लाइन पे बुआई कर देते हैं या मशीन का इस्तेमाल करते हैं तो सही से हो जाता है। हार्वेस्टिंग में देखेंगे तो ये बहुत बढ़िया से फलन आता है और इसमें पेस्टिसाइड का यूज बहुत ही कम है, इसलिए ये फसल को भी चयन किया जा सकता है। गाजर जैसे ही और एक फसल है चुकंदर, जिसको छः नंबर में रखेंगे। ये फसल भी पचपन से साठ दिन का अंदर आ जाता है और ये काफ़ी फ़ायदा देता है। मार्केट में इसका डिमांड का कमी कभी भी नहीं है, पूरा साल भर इसका खेती होता है। लेकिन ये September अक्टूबर महीना में इसको शुरू करेंगे तो इसका जो ताज़ा है, इसका जो तेज होता है वो बहुत बढ़िया होता है और इसका चमक भी बहुत रहता है, इसका डिमांड बहुत ज़्यादा होता है। चुकंदर जैसे ही और एक सब्जी है जिसका नाम है सालगम, इसको हम लोग सात नंबर में रखेंगे। ये सालगम मूली जैसे समय लगता है पैंतीस से चालीस दिन, उसी टाइप का टाइम लगता है सालगम के लिए भी। इसका भी बाज़ार में बहुत डिमांड रहता है और September अक्टूबर महीना में करेंगे तो इसका जो चमक रहता है वो बहुत बढ़िया होता है और मार्केट में इसका भाव बहुत रहता है, तो इसलिए सालगम फसल को भी हम लोग कर सकते हैं। आठ नंबर में एक फसल को रखेंगे, ये साग जातीय फसल है, ये लेटूस। लेटूस भी हम लोग कर सकते हैं, ये काफ़ी मार्केट में डिमांड है और इस समय इसको उगाएंगे तो बहुत बढ़िया से होता है। इसका डिफरेंट कलर का होता है, मार्केट का डिमांड का अनुसार आपको ये चॉइस करना होगा कौन सा कलर का आप करेंगे या आपका एरिया में कौन सा ज़्यादा डिमांड है। काफ़ी जगह पे ये सैलड पत्ता नाम पे भी जाना जाता है। नौ नंबर में एक फसल का नाम करेंगे जो है गांठ गोभी। गांठ गोभी थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, पचपन से साठ दिन लग जाता है और इसमें थोड़ा मेहनत भी ज़्यादा है, पहले नर्सरी करना पड़ता है, उसके बाद उगाना पड़ता है। बट ये मार्केट में बहुत डिमांड है और इसका आप खुद भी खाएंगे तो इसका प्रोटीन का मात्रा बहुत ज़्यादा रहता है, जिसके लिए नौ नंबर में हम लोग गांठ गोभी का रखेंगे। आप गांठ गोभी ट्राई कर सकते हैं, इसका मार्केट में कभी ऐसे नहीं होता है कि बाज़ार ले गए हैं और बिक्री नहीं हुआ। में नाम करेंगे हरा भाजी या हरा साग का खेती। ये मार्केट में बहुत डिमांड रहता है। इसका जो टाइम पीरियड है ये 20 से 25 दिन का अंदर ही साग बाज़ार में बिक्री करने लायक हो जाता है। तो ये बहुत आसान है ये खेती करने के लिए। ये 10 डेसिमल में लगभग आपको 600 से 700 रुपया देगा। इसका रिटर्न थोड़ा कम है लेकिन कम समय में होता है। दो बार हो सकता है इसका साइकिल कंप्लीट हो जाएगा, बाकी जो फसल अभी हम लोग बात कर रहे थे उसको कंप्लीट करने के लिए। तो आज हम लोग 10 फसल का ऊपर बात किए हैं जो September या अक्टूबर महीना में शुरू किया जा सकता है। इस वीडियो का माध्यम से आपको कुछ जानकारी मैं दे पाया हूं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। आपको लग रहा है कि दूसरों को शेयर करना चाहिए तो प्लीज़ व्हाट्सएप का थ्रू ये शेयर करिए और आप नया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करिए। Thank you पूरा वीडियो देखने के।